हमीरपूर की एंत्यध आने वाले गां कोठी के दर्शनों ग्रामिन सडक समस्तिया को लेकर उपाइक हमीरपूर डॉक्टर रिचा फर्मा से मिले कोठी गां से जुली तक संपरक मारा को बनाने की मांग ग्रामिनों ने उपाइक से की ग्रामिनों का कहना है कि गाम में सडक ना होने से लोगों को आवाजा ही करने में दिकतों का सामना करना पड़ता है यदि कोई गाम में बिमार हो जाता है तो उसे बिस्तर पर उठा कर एनच तक लाया जाता है जो कि काफी दूर है बिमार को समय पर इलास ना मिलने पर गाम में तीन मौतें भी हो चुकी है उपायुक से मिलकर लोगों ने जल से जल सड़क के कारे को पूरा करने की गोहार लगाई कोटी निवासी महिला ने बताया कि कोटी से जुली गाम तक सड़क ना होने से काफी दिकदों का सामना करना पड़ रहा है उन्होंने बताया कि बरसाथ की दिनों में अधिक बारिश होने पर बच्चे स्कूल तक नहीं जा सकते हैं उन्होंने कहा कि बिमार को समय पर इलास नहीं मिल पाता है उन्होंने परसासन से गोहार लगाई है कि जल से जल सड़क का निर्मान कारे करवाय जाए तक कि गाम तक एमबुलेंस पहुंच सके मुस्कल है रोड़की की कोई समस्या नहीं कर रहे है और ऐसी बात है कि हमने अब लैटर दिया तो काम होना चाहिए जर्दी और फूल पड़ेगा नाला है बीच में वो भी जरूर मतलब फूल की समस्या होगी तो अंबुलेंस बगहरा रोड़ हम है जरूर चाहिए अंबुले है तो जल्दी से जल्दी है काम होना चाहिए है और हम बेको गर में इतनी हमने कोठी से लेकर रोपे तक जमीन गी है दान में सुरकारी रोड को भी है और वो बीच में लिंक रोड है खुरसर पांच तीन-चार किलोमेटर है बोई हमें चाहिए उत तब हमारी समस्या दूर ह बन गे हमारा थां इतनी आने जाने की भी नहीं है वदर बार सोगी बच्चे स्कूर भी नहीं जा सकता है हम कई बजार जाना कोई हम जय चुदी हो भी काम नहीं कर सकते हम हमारा काम जए जरूर का तो जल्दी जदी लगाया और पुल कभी शुसमस्या है वह भी सबदान की बरड़ा कोटिन से जुली तक लोग निर्मान विभाग दोरा सडक का नेरिक्षण भी किया गया था लेकिन आज दिन तक सडक का कारया नहीं किया गया उन्होंने बताया कि गामवासीों ने सडक के लिए जमीन दान की है लेकिन इसके बाब जुद भी लोगों को सडक की सुव विधा के लिए गोहार लगाई है।